तो गाइस देख पा रही हो यह लोकेशन हमारा भागलपूरु का है जो बनीरों गाड़ी है जेटा वेरियेंट 2016 की जहाँ पर हमारा ACBCS Automatic Clutch Pedal Control System का Retrofitment कर दिया है हमने पूरा गाड़ी पूरी Automatic हो चुकी है Automatic Accelerator के द्वारा मनीश जी की गाड़ी है जो इस गाड़ी को ओनर है तो इनसे ही आप खुद ही जान लिजे कि यह गाड़ी की साफ से वर्क कर रही है एमटी सिस्टम में हेलो फैंस वेल्कम टॉमाई चैनल और आप देखते हैं मेरी कार है यह 2016 मोडल की कार है और मैं इससे तकरीवन शे साल लगबग चला चुका हूं 2016 से अभी तक में और यह कार चलाने में मुझे काफी तकलीफ हो थी क्योंकि यह मैनूल कार थी और इसे मैं आटो क्लच करवाया है जिसका पूरा प्रोसेस आप देख पाएंगे कि देखे विकास जी आ गए हैं मुंबई से आए हैं अच्छा मुंबई से आ रहे हैं और जा रहे हैं गाहां पर गुवाटी जा रहे हैं अब यह पूरा इंडिया में इन्होंने मुझे दिखा आ है अस और हम सिटी क्लच का ज्यादा डिलर्शिप कि देती है नहीं और हमारे सिटी क्लच के मुख्य काम जो हम करते हैं वो हमारे खुद के ही अंडर में हम ऑटक करके करते हैं मितलब आपके पास जो भी बंदा हैगा वो वेल एडुकेटेड वेल ट्रेंड एन वेल मैनर्डी रहे तो वीडियो पर बने रहे पूरे डिटेल की बारे में जानकरी आपको इसमें सब देंगे हम अच्छा यहीं मेन कॉंटेक्ट नंबर जो है इनिका ही रहता है यहीं मुझे कॉंटेक्ट थे सुरू से टच में थे और यहीं यहां पर आकर में मेरे पास आये जिस दिन का होगा कि वाया सेड्ल पर मेरा ही मैंने लगाया तो मेरा यहां पर खुद का ही विजित हुआ है अच्छा मेरा कुश्चन के जबाँ आप फिर भी नहीं दे जो डीवी मोटर्स जो टेक्नलोजी यूज करता है वह वही आप यूज करते हैं यह हमारा किटी सेम है सेम तुसेम लगाने के लिए कुछ काटने के जड़ोत तो नहीं पड़ता है यह पांस तार्स की कनेक्टी से पूरी गाड़ी आपको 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 बनने वाली यह काला वाला बोलिंग आच्छा इसमें हील एसिस्ट दीजेगा इसमें यह क्रूस कंट्रोल दीजेगा और यह क्लच भी बता के बताना पड़ेगा क्यांकि आप बहुत तरह बढ़ा बीडियो देखा हूं आप कर दो निंगल जाते हैं इसको बताएंगे भी आप चले ठीक हो कल इनोंने आधा काम कर लिया था वायिनिंग का काम कल इनोंने कम्टीट किया था आज यहां पे क्लच वागड़ा काम डिजिटल ऑटोमेटिक क्लश पेडल कंट्रोर सिस्टम विट डिजिटल कंट्रोर वाप इसका है अएक हाली अपना 3.5-5.5-5.5.5.5 वोल्टेज से और मोटर का बॉक्स 12 वोल्टेज से होता है तो 3.5 वोल्टेज जो इसके द्वारत दिये जाता है इसको पहले मतलब ये करने के लिए 3.5 व और की मोटर को इसके भी आफ में 12 वल्टेज मिलता है मोटर को यह क्या नहीं कि में 12 वॉल्टेЖ की मिलता रहेगा उसकी हम कार, बैटरी को इस्तेमाल करते हैं जब जरूत रहेगा आजा एक वी बौक्स को बाद में से यो क्या है यही चीज रहता है जो गाड़ी को IMT कनवर्जन में कनवर्ट करता है इंटेलिजेंट मैंवल ट्रांस्पिशन जिसमें एक अनलोग रहता है अच्छे एक अनलोग और एक डिजिटल वाला है इंटेलिजेंट मैंवल ट्रांस्मिशन में ट्रांस्मिट करता है कितना पेचीदा प्रोसेस है एक तम यहां से देखिए इनको गाड़ी के अंदर गुषके लगवग दो तीर घंटे से लगे हुए बहुत मुश्किल काम है अगर आप देख पाने है समझ पाने है this Systems सिस्टम है जो कि क्लच पैडल को नीचे खिछता है और उसका मोटर इधर सीट के नीचे रहता है तो यह इसका मेन वर्किंग प्रिंसपल है इसको आटोमेट करने के लिए इसमें एक चिप का जो सेट आता है वह है जो कि आपको गारी के स्पीट के हिसाब से वर्क करता है यह देखे यहां पे इनोंने नीचे से लाकर कि यहां पर लगा दिया है इस मैने में लग यह हाथ के पोजिशन के इसाब से सामने के तरफ सेंसर को लगाया है तो कि उसे साब से सेंसर को टच करने से वह काम करेगा तो इसको यहां से उखार करके इसके नीचे से से सेंसर को यह लगा दिया है और यह यहां पर एक्सचेन को लगाया है ताकि इसको नीचे पूल करें नीचे पूल करने के लिए इसको लगाया यहां पर तो यह टेक्नलोजी और यहां पर एक मोटर लगाएंगे उदर से वो तार आके उस मोटर को खीचेगा यही वर्किंग प्रिंस पर ले लोग काम हो चुका है अब यह देखी यह डिजिटल जो है City Clutch नाम इसका इसको नो ना निकाल ली है Final City Clutch Final Stage में यह काम कर रहे है इसमें यह फलक लगा करके पहली बाद देख रहे हैं आपके सामने देख लीजिए हैं यह नोने कनेक्शन हो गया यह आपके सामने पहली बार कनेक्शन हुआ है चिक कर रहे है विए वे वेरिफाय हो जाएगा उसके बाद कर अब कर दो कि यह देखें यह जान्दी का जादु है यह जब यह जादू यह जादू है कि विकाजीजिगा कमाल है अब हम इसको फुल क्लज की सेटिंग करें कि क्लज क्या जब फुल प्रेस होने का सेटिंग अच्छा इसको पुरे नीचे करके बस सेट आउट कर देंगे और इसको हमारा सेटिंग क्यों रहता है कि जब धेर सिफ्ट रहेगा तो यह क्लज एक फट तब दबेगा इतना फों एक पोजिशन पर छोड़ते हैं इतना ताकि जोट से पिछे ढ़ं करके लगे मत कि अधर मोटर अपना किक्लच को इतने फोजिशन तक तरश्स करेंगा इसे जब और नहीं क raspberry गाक्र रहेगा हलसा इतना सा प्ले इसमें चोड रहेगा इसमें जाधा header कि ज्यादा पीछे बेकंड पोजिशन पर पिछे ज्यादा मज़ जा है इसके हमारी पूरी भी ट्राइब करके होंगे यह में इनिशल सेटिंग है जो हम चैक करते हैं इसे ही क्याम कर रही है यह देखिया फाइनल फिटमेंट हो गया है और हम लोग टिस्ट्राइब के लिए निकलने वादे फाइनल ने यह बाला प्रिश्ट्राइब कर दिया तो चार गंटे से पाच गंटे का समय लगे गा आपको तो ट्रेंको लगा मतलब कल इनों ने दो गंटे काम किया था उसके अब आज आए तो इनों ने लगवग तीन घंटे काम किया और यह सब रेडी हो गया है कि क्रीश्ट्री से गार लगा दे रहे हैं ताकि कि तरह कोई परिशानी ना हो अब विकाजी तयार है ट्रेस ड्राइब लेने के लिए देखें आने गारी को स्टाट कर लिया विकाजी अब तुरा डीटेल में बताते भी चलिएगा ठीक है हमने इस यह वरा स्टाट कर लिया है भागलपुर की गर्मी ला जवाब है तो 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 गाइस देख पारे जैसे यह हमारा कंट्रोलर डिवाइस है और अपने पूरा आउटो क्लाज का सिस्टम इसमें कंप्लीट कर दिया कंट्रोलर के अभी मोर्स के सेटिंग सब करने वाले हैं तहला बात करा जाए तो यह वी एसे सेंसर इसके जानकारी मैं आपको दूँगा देखिए मैंने यह पहला पर अपूरी मैं गाडि बेगर तैंट डाला ब मैं चलो मैं ब्रेक दबा आगे कर रखा हूं उके अमें ब्रेक छोड़ा तो गाड़ी में रागे चलना लगा आप यह देखिए यह जो यहां पर ये फ्लिंग कर रहे हो यह जो बिलिंग कर हुँ है गाडी की स्पीड के साफ करती है माइक्रो एमेम सेकेंड के साफ से इसके साफ से क्लच पैडल को अपना उप्रेशन मिलता है कि कब वो दबेगा कब नई दबेगा तो हमको हमेशा गाड़ी को स्पीड का सिगनल मिलते रहे था हमारे कंट्रोलर बॉक्स में तो इसमें इतने सपीड इसे पूछें कि इतने सपीड में आदे करक जटके नहीं आने चीए हम यह इस चीज का टैस्ट आउट करते हैं इसके लिए थोड़ा सब साफ रोड पर जाना पड़ेगा हमको फड़ा में रोड पर हाईवे पर आ जाते हैं इसके बाद इसका टूनिंग करके आपको बताते हैं किसल क्या रहेगा अभी हम यहां से अपने इस वाले बटन के द्वारा हम एक बार दबाए देखे कितने स्पीड में अभी भी जादा उट रहा है इपर और दबाए अभी भी ज्यादा उट रहा है दो बार कॉल लगेगा यह इतना सॉफ्ट ली अब उट रहा है मेरे इसाफ से ठीक है बार ड्राइब करके देखते है कि इतने स्पीड में कैसे परफॉर्म कर रहा है परस्ट गे डाला मैंने और मैंने हैं ब्रेक डाउन किया मेरा गाड़ी चला अभी मैं एक्सिलेट किया बीना जर्क के गाड़ी आगे बढ़ा एक भी हल्का सब्सक्राइब को जर्क लगा अभी बार और करेंगे से टेस्ट स यह मैंने सेकेंड गेर में भी टेस्ट कर दिया इसको बहुत अच्छा मुझे तो बहुत अच्छा लगा यह थोड़ा सभी आओ इसको खाली रोड पे लेके चलते हैं यह जो हमारे दो वेरियबल स्पीड के सेटिंग है 15 किलोमेटर और 45 किलोमेटर यह दो इनिशल स्टेट को मेंने स्पीड के सेटिंग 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 सपीड को मैंने लॉक किया मैंने 15 से पार गया मेरा यह बत्ती बंद होगया मरेफियबलो को इंभी थोड़ा सा मौह सबूढ परें और चुनिट को 45 का ही यह हाईवे के स्पीड के basically को आए इसको मॉङक एसको मॉर 1-2-2-2-3-1-4, 1-2-3-2-1-3, 1-3-3-7-4-1-4, 1-3-7-4. मेरे मेरे स्पीड में स्पीड में यह मने वगालोग अभी इसके हिसारब से हमारे स्पच्रेका का अलगांक यह फ़रक्ट में काम करते हैं अब हैसे आपन हाईवे में सब्सक्राइब करते हैं इसपीड में ट्राइब कर रहे हैं और गाड़ी हमारा अगर हम फ्रस्ट गेर में ही देखते हैं कि क्लच की धीरे-धीरे यह संसर को चोड़े प्लच हमारे स्पीड से उपर जायगा यह तो मैं समझ घया अब एक्रूज कंट्रोल सिस्टम बताई यह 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 सिस्टम वही है फिया को पैंट पन्दरा चला ना किसे चलेगा मुझे अगर फंदरा की स्पीड के नीचे रहेगी तो आपकी गाड़ी आपको क्लच को धीरे धीर उठाना पड़ेगा ने मुझे 15 चलाना है अम मुझे 15 चलाना है तो आप 15 की स्पीड में ड्राइब करेंगे क्लच आपका जो रहाईगा वह धीर जीर ऑपर आजाएगा और सेकंड गरल मुझे तो नहीं हो आपको को यह करना पड़ेगा अशलेरें रीटर के यह आपकी अपने अपने विझेगा मैं यह पर यह चीड ड़ेगा यह राफ दाल लूगा मरेसीड बढेगा यह स्पीड बढ यह अपना 15 हुआ अभी पैडल का पोजिशन देखिए अभी धीरे दीरे उठ रहा है अभी मेरे 15 में स्पीड आया यह देखो इस पीड में उपर आ गया पैडल यह चीज है नुझाल उसे में अट्मेटिक गारी यूज कर रहा हूं इंडिया से बाहर तो मुझे काफी आसान लगा आप चलाना तो अब जब मैं यहां आया तो मैंने इसे अटो क्लच करा लिया आप मेरे देखे, सामने एक उटो चल रहा है, गारी हमीजा बंद हो जाती थी बिल्कुल आसानी से चल आप चल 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 जारी है, पिछरे आदे गंटे से में चल चल रहा हूँ तो समास्या इन ही खतम और इस-प द्राइविंग गारी चलाना इतना आसान हो गया ना इस लाइक टेक वाक अब देखें जासे कि मैं दो नंबर भी चेंज हो गया तीन नंबर चार नंबर पांच नंबर चलाएं कुछ भी दिक्कत नहीं होता है यह जो अटो क्लच का सिस्टम है मैं इसको मैं बताना चाहूंगा कि किसी भी सब्सक्राइब करते हैं तो गाईज देख पा रहे हो एक फिट्मेंट लोकेशन पर पहुंच चुका हूं जो कि भागलपूर बिहार का लोकेशन है गाडी भले आपको यह हेदराबाट लोकेशन की दीख रही है जहाँ पर कमप्लीट मनीज जी खुदियां खड़े हैं जो गाडी के ओनर है बागलपूर का बागलपूर का लोकेशन है वास्तु भीयार का और मैंने इसे करा लिया है और मैं इतना खुझ मैं बता नहीं सकता हूं पिल्ले छे साल प जो फिलिंग आई ना हो मैं एक्सपेस में कर सकता हूं क्लच दबाने का बिल्कुल जगरत ही नहीं है आप अप डिटेल यह बताएंगे वास्तु एक बार इसका क्विक लुक ओवर करते कि हमने इसमें क्या काम करके रखा है और यह किसी आफ़चा पर्फॉर्मेंस में वर् उपर आएगा यह मैं एक्सिलेटर प्रेस कर रहा हूं तो इकलच हमारा धीरे धीरे उपर आएगा और ब्रेक के वेरियंस में यह अंदर चले जाएगा जहां पर अगर क्लच को मारा गेर की सिफ्टमेंट करनी रही तो हमको खाली यह गेर नॉप के यहां पर एक सेंसर मैंन को बात करूं तो यह आप देख पार है हुमारा कंट्रोलर डिवाइस यहां पड़ा हुआ है और एक मोटर के वॉक्स यहां पड़े हुए तो आप देख पाएंगे इसमें कोई भी वाइरिंग इसके साथ ज्यादा फेरफार कट्रिंग नहीं होती है खाली एक युनिवर्स सब्सक्राइब है तो बीना स्केशलेटर दबाएं पचास फिर में चलती रहे हैं वह सिस्टम नहीं रहेगा उनका कुछ कहन ने का अलग तरक है इसलिए मैं यह नहीं बता चूह आपको क्रूज कंट्रोल उनके सब्दों में होगा लेकिन एक्च्वल कूज कंट्रोल यहां कि पुरी चानकाई देना मेरा अपको फ़र्ज है दूस कंट्रोल का इनका काने का कुछ अलग ही मतलब होता है तो गाइस देख पा रहे हो यह लोकेशन हमारा भागलपूरु का है जो बडीरों गाड़ी है जेटा वेरियेंट 2016 की जहाँ पर हमारा सब्सक्राइब कर दिया है हमने पूरा गाड़ी पूरी ऑटोमेटिक हो चुकी है ब्रेक एक्सिलेरेटर के द्वारा मनीज जी की गाड़ी है जो इस गाड़ी को ओनर है तो इनसे ही आप खुदी जान लीजे कि यह गाड़ी की सब से वर्क कर रही है एमटी सिस्टम में विडाउट यूजेस ऑफ क्लच तो मनीज जी क्या एस्पीरेंस रहा आपका अरे भाई में देखिए यह रोट से निकलता था ना तो मैं जान निकल जाता था कि गारी कब बंद हो जाता था यह तो लगता है कि जननत बन गया यह जो मेले जहन्नूम था पहार की जिए चलना नर्क किये लगता था शकरनी निकलता था जो कि पहार के मतलब फुल पे चैने में पीछे लूट जाता था कभी बंद हो जाता था यह मारुती गारी ठोड़ी से बड़ाश की दिर चल रहा है मक्खन की तरह चल रहा है मकशन हो सामने कुछ मुस्किल नह जान चलाइए जान चलाइए देखिए लेफ्ट वारे पेड़ को भूल जाई है आप समझे कि आपर है नहीं बस अब देख पारे हो खुदी मैन मनिजी का रिव्यू देख पारे हो जो इस ट्रेफिक रोड पर भागलपूर बिहार में द्राइब निकलने में मेरी जान चली ज तो यहां पर हमने गेर सिफ्मेंट का स्ट्रीप यहां पर लगा के रखाया है पूरा हाइड होके रखा हुआ है किस तरह से पकड़ता है कि उसके हिसाब से हम कहीं पर भी इसको अटेच कर सकते हैं यहां यहां जिसाब सब्सक्राइब करने में आपको डूरेबल लगे चीज तो देख पार है आटोमेटिक क्लज पैडल कंट्रोल सिस्टम रिट्रो फिट् आपको पूरी डिटेल वीडियो लेकर के हमेशा आता रहता हूं जिसमें आपको पूरी जयनकारी मिलती है ऐसा कंप्लीट वीडियो आज तक कहीं भी नहीं देखा होगा